Hello students, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। देखिए, Applied Physics फर्स्ट की क्लास है bteup के लिए न्यू सिलेबस की, और पिछले लेक्चर्स तक हम Vectors के बारे में सब कुछ जान चुके हैं और आज के वीडियो में हम Vector से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करेंगे जो कि निश्चित रूप से आपके एग्जाम में आपको फ़ायदा पहुंचाएंगे। पहला क्वेश्चन है, देखिए 10 न्यूटन का एक बल क्षैतिज दिशा से 30 डिग्री के कोण बनाता है, तो बल के ऊर्ध्व एवं क्षैतिज घटक ज्ञात करिए। देखिए, थोड़ा डायग्रामेटिकली अगर इस चीज़ को देखें तो 10 न्यूटन का ये फोर्स है और क्षैतिज ये रहा और इससे 30 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो ऊर्ध्व और क्षैतिज ये दोनों घटक निकालने हैं। तो इसके लिए मैंने आपको ट्रिक बताई हुई है कि अगर कोई Vector दिया है और उसके दो लंबवत दिशाओं में घटक निकालने हैं तो जिधर एंगल दिया होता है उधर कॉस ले लेते हैं, यानी कि ए का घटक क्षैतिज दिशा में अगर निकालेंगे तो ए कॉस थीटा होगा। थीटा की वैल्यू 30 डाल दी और फोर्स की वैल्यू जो है वो 10 डाल दी। ये सॉल्व किया root three by two, root three की वैल्यू one point seven three two होती है, तो ये सॉल्व करके आपका 8.6 न्यूटन ये आ जाता है। अब ऊर्ध्व घटक, तो ये बताया था मैंने कि जब दूसरी तरफ ले जाएंगे उसका कंपोनेंट तो वो ए साइन थीटा हो जाता है, तो टेन साइन थर्टी हो गया, थर्ड साइन थर्टी हाफ होता है, तो यहाँ से 5 न्यूटन आपका आंसर आ जाता है। तो दोनों ऊर्ध्व और क्षैतिज घटक इस तरह से आराम से निकल जाते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 पे आते हैं। एक पिंड पर 20 न्यूटन का बल लगाया जाता है तो यह बल की दिशा से 30 डिग्री का कोण बनाते हुए 3 मीटर विस्थापित हो जाता है, तो बल द्वारा किए गए कार्य की गणना करिए। देखिए, अगर न्यूमेरिकल को समझना है कि क्या हो रहा है तो डायग्रामेटिकली ज़रूर विजुअलाइज किया करिए। फोर्स और डिस्प्लेसमेंट वाला कंसेप्ट है यहाँ पर। देखिए, बल भी है, एंगल भी है, विस्थापन भी है, तो ये इसमें इस तरह से हो रहा है कि ये ऑब्जेक्ट चल रहा है, फोर्स जैसे ये लग रहा है एफ ट्वेंटी न्यूटन का और 30 डिग्री पे लग रहा है और 3 मीटर चला जा रहा है ये। तो एक तरह से फोर्स 20 न्यूटन हो गया, थीटा 30 हो गया, एस 3 हो गया, W is equal to F dot S यानी कि एफ एस कॉस थीटा होता है। हमने सारी वैल्यू रख ली, सॉल्व किया, देख लीजिए आप सॉल्व करके जो है आपका ये 51.96 जूल ये आंसर आ जाता है। कार्य है तो जूल में आएगा आंसर। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 पे चलते हैं। सिद्ध कीजिए कि Vector जो है A vector equal to four I minus J plus two K तथा B vector is equal to I plus two J minus K, ये परस्पर लंबवत हैं। तो दो Vector अगर लंबवत है तो उनका Dot Product ज़ीरो होना चाहिए। ये चीज़ कंडीशन हमने प्रूफ भी करी थी और ये आपको याद भी होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, ए डॉट बी यहाँ पे निकालना शुरू करेंगे। हमने ए लिख दिया, बी लिख दिया, बीच में डॉट। अब देखिए क्या होता है इसका Dot Product का रूल कि आई आई के गुणांकों का गुणा कर देते हैं, जे जे के गुणांकों का गुणा और के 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 गुणांकों का गुणा कर देते हैं और जोड़ देते हैं। तो यहाँ पे देखिए फोर इंटू वन हो गया है तो ठीक। अब देखिए माइनस वन और टू है तो आप अगर दिक्कत है आपको तो आप प्लस लगाइए, फिर ब्रैकेट में चिन्ह सहित लिख दीजिए। ये सबसे अच्छा तरीका रहता है कि शुरुआत में आप केवल वैल्यू नोट करिए, माइनस प्लस का हेडेक अगली लाइन में लीजिए। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, four minus two minus two यानी कि यहाँ से ज़ीरो आ गया और इसलिए ये Vector परस्पर लंबवत है। आप देखिए प्रूफ भी करना था कि सिद्ध कीजिए कि लंबवत है तो ज़ीरो तो आना ही आना था, ठीक है ना। तो ये इसलिए हमारा ऑप्शन ये आंसर आ जाता है।
अब क्वेश्चन नंबर फोर है, ये क्वेश्चन नंबर थ्री का ही मतलब एक तरह से कह सकते हैं, उसी से रिलेटेड ब्रदर क्वेश्चन है। पी का वह मान बताइए जिसके लिए vector A vector equal to इतना and B vector equal to इतना परस्पर लंबवत हो। देखिए इसमें क्या किया है, लंबवत दे दिया है और यहाँ पर एक नंबर मिसिंग कर दिया है और उसकी जगह पे पी दे दिया है। तो अगर ये Vector लंबवत है तो Dot Product ज़ीरो होगा, तो इसका जब कंडीशन फिल करेंगे, अप्लाई करेंगे तो पी जो अननोन नंबर है वो आपका कैलकुलेट होकर के निकल आएगा। तो ये क्वेश्चन पिछले वाले का ही एक क्वेश्चन बन जाता है। तो ये लिखा हमने यही, यदि Vector परस्पर लंबवत है तो उनका अदिश गुणन शून्य होगा, यानी कि ए डॉट बी ज़ीरो होगा। अब ए और बी की वैल्यू यहाँ डाल दी तो देखिए जब गुणांकों का गुणा करेंगे तो ये पी रह जाएगा, ये पी सॉल्व होकर के आपका आ जाएगा। तो पी की वैल्यू यहाँ पर जो है वो टू आ जाती है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। दो वेक्टरों का योग व अंतर परस्पर लंबवत है, सिद्ध कीजिए कि दोनों Vector परिमाण में बराबर हैं। दो वेक्टरों को जोड़ें और या फिर उनका अंतर करें तो वो आपस में 90 डिग्री पे हैं। तो 90 डिग्री वाली कंडीशन क्या होती है, वही Dot Product ज़ीरो होता है, वो कंडीशन है। तो हम वही कंडीशन इसमें अप्लाई करेंगे। माना Vector ए और बी हैं, योग इनका क्या होगा तो ए प्लस बी हो जाएगा। इनका जो अंतर है तथा इनका अंतर जो है देखिए ए माइनस बी हो जाएगा। अब दिया है क्वेश्चन में कि ये परस्पर लंबवत हैं तो इनका Dot Product ज़ीरो होगा, अदिश गुणन शून्य होगा। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी, ये देखिए हमने लिखा, बीच में डॉट लगा के ज़ीरो कर दिया। अब इसी को सॉल्व करके कुछ आना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमने Dot Product खोला तो A dot A minus B dot B, नहीं ए डॉट बी सॉरी, फिर plus B dot A minus B dot B. अब इसमें यह है कि अदिश गुणन में जब सेम का सेम से करते हैं सेल्फ प्रोडक्ट तो वो परिमाण के स्क्वायर के बराबर हो जाता है और साथ ही साथ ए डॉट बी और बी डॉट ए क्रम विनिमय नियम का पालन करते हैं, यानी कि बराबर रहते हैं। तो हमने क्या किया, इसको ए स्क्वायर कर लिया, ए डॉट बी को तो ए डॉट बी रहने दिया, इसको भी हमने ए डॉट बी ही कर लिया ताकि ये प्लस माइनस होकर के कट गए और ये माइनस का बी स्क्वायर हो गया। अब यहाँ से A square minus B square zero, यानी कि A square equal to B square, under root ले लीजिए तो यानी कि ए इक्वल टू बी आ जाएगा। तो यही क्वेश्चन में प्रूव करना था कि सिद्ध कीजिए दोनों Vector परिमाण में बराबर हैं, तो ए इक्वल टू बी, तो हम नीचे लिख देंगे इसमें कि अतः दोनों Vector परिमाण में बराबर हैं। ये लिख देना चाहिए था यहाँ पे, लेकिन वो नहीं रहा। तो इस तरह से जो है ये, तो इस तरह से ये Vector के हमारे सारे लेक्चर, सारे न्यूमेरिकल कंप्लीट हो जाते हैं। तो ये क्वेश्चंस आपको समझ आए होंगे। इसके सहारे आप जो है बाकी क्वेश्चंस भी ट्राई कर सकते हैं। कोई रिलेटेड क्वेरी हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करें और पसंद आया तो लाइक भी कर दें। मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।